वेलकम, वेलकम बनस अगें, डियर स्टुडेंट्स, एम में थर्ड सेमिस्टर का एक्जैम होने वाला है और उनका उनको अपना सिलेबस रिवाइस करना है और जहां कुछ दिक्कत आ रही है, उसके टेव मैं आपको फिर से समझा दे रही हूं कुछ चीजें जो नॉर्मल Reliability can be improved, है ना, बहुत बार ये question आया है कि कैसे आप किसी परीक्षन की विश्वस्नियता बढ़ा सकते हैं और विश्वस्नियता से आप समझते क्या हैं, तो हम लोग पहले इस पर बात कर चुके हैं, लेकिन फिर से इसको एक बार आप समझ लीजे और अपने answer को इस तरह से measure, मतलब हम अगर नाप रहें, कुछ और उसमें संगतता बनी हुई है, निरंतरता बनी हुई है, इसका मतलब कि particular जो measurement, particular जो test है, वो हमारा reliable है, तो क्या कह रहे हैं ये, कि reliability refers to, reliability refers to self correlation of the test, यानि अगर परीक्षन है, तो परीक्षन का अगर हम self correlation करें, यानि कि उसके सारे items का आपस में correlation निकालें, तो वो विश्वसनियता के समकक्ष बैठता है, फिर consistency in results obtained in a single administration is the index of internal consistency, यानि कि हम एक बार single administration पर जो result आएगा, उसमें अगर consistency है, तो क्या होगा, internal consistency के लाता है वो, और consistency in results upon testing and retesting, अगर हमने एक group पर एक बार वो test लगाया, थोड़े समय बाद फिर से वो test लगाया और अभी भी consistency बनी हुई है marks में, तो वो temporal consistency के लाता है, okay, आचा, तो reliability क्या हो गया, reliability thus includes both internal consistency as well as temporal consistency, यानि self correlation of the test भी है, internal consistency भी है, और temporal consistency भी है, इन दोनों को मिला कर विश्वसनियता कहा जाएगा, फिर इसका एक logical या technical meaning भी है, जिसको अक्सर हम लोग धिहान न नहीं देते हैं और सिर्फ विश्वसनियता का मतलब consistency of a measure समझ कर या आगे बढ़ जाते हैं, देखिए, कोई भी हम पे test apply किया जाएगा, administer किया जाएगा, तो हमको एक score मिलता है, तो score क्या होता है, अब इसको समझा दे रही हूं कि वो हमारा obtained score होता है, तो obtained score किसके बराबर होता है, एक तो true score मालीजे हम एकदम ideal condition में 10 में 10 हमारा आ रहा है, तो वो 10 plus हम कुछ error करते हैं, कुछ error करते हैं तो चुकि error हमेशा minus में होती है, तो 10 plus minus तो plus minus में हो जाएगा और वो उसमें से घट जाएगा, इसका मतलब obtained score हमेशा true score से कम होता है, क्योंकि कुछ न कुछ error ह हो जाती है, तो reliability क्या है, कि यह जो error है, जितनी ज्यादा हम कम कर सकेंगे, हमारी reliability उतनी ज्यादा होगी, या हम यह कह सकते हैं कि ideal condition जो कि non, मतलब impossible है, जो हम achieve नहीं कर सकते हैं, कि अगर हमारी 0 या error हो जाए, तो reliability 1 या 100% हो जाएगी, जो कि unachievable है, तो यह इसका logical या technical meaning है इसको आप समझ लिए, कि each individual score or measurement is made up of two types of scores, कौन-कौन से score, जो हमने अभी बात कर ली, पहला true score and the error score, true score क्या है, true score is this score which is free from errors, जो कोई भी गलती नहीं हो रही है, वो सारा free from errors है, occurring due to the chance factors, कई बार by chance हो जाती है, कई बार systematic error होती है, as well as from other kinds of errors, तो chance errors और random errors को हम statistics की भाशा में कहते है, errors of measurement, okay, तो reliability क्या है, reliability is directly related to the size of the error score, size, error score का जो है, वो reliability उसे directly related, कैसे, जितना smaller error score होगा, the smaller the error score, the more reliable is the test or the measuring instrument, हमारा measuring instrument या हमारा परिशा, उतना ही अधिक विश्वस नहीं होगा, तो यह इसका logical या technical या statistical meaning है, और उपर वाला तो उसका normal meaning है, फिर psychologist ने, कई तरीके से हमको consistency या reliability के types बताएं, पर जो सबसे, अगर हम इसको इस तरीके से देखें, over time, यानि कि समय के संदर्व में देखें, तो reliability किस प्रकार की हो जाती है, test, retest है ना, एक बार test लिया जाएगा, थोड़ी देर बाद फिर test लिया जाएगा, तो इसमें संदर्व किसका ले रहा है, समय का, across items, अगर हम एक ही बार आप पे administer कर रहे हैं, दुबारा administer नहीं कर रहे हैं, तो हम reliability कैसे रहेंगे, items के across लेंगे, तब reliability क्या हो जाएगी, internal consistency, और अगर हम क्या बदल रहे हैं, researchers बदल रहे हैं, across different researchers, यानि एक बार कोई उस research को कर रहा है, दूसरी बार कोई और कर रहा है, त जब reliability हम चेक करेंगे, तो वो inter-rater reliability हो जाएगी, क्योंकि rate करने वाला हर बार बदल जा रहे है, तो एक बार time बदल रहा है, तो test-retest, जब items के across हम चेक कर रहे हैं, तो internal consistency, और जब researchers बदल रहे हैं, तो inter-rater, ये तीन main types हैं, और भी बहुत सारे types हो सकते हैं, मिलते हैं हैं ह तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे, test-retest reliability की, जो बहुत common है, test-retest क्या कह रहे हैं, कि when researchers measure a construct that they assume to be consistent across time, जैसे, कौन सा, हम लोग generally psychology में पढ़ते हैं, कि measure जो है, वो time के across consistent होता है, वो है आपका intelligence, तो ये माना जाएगा, कि अगर कोई वेक्ति intelligent है, तो आज उस पर हमने ए test लगाते हैं, तो वो लग बाग उसको similar score करना चाहिए, ऐसा नहीं है कि आज above average हो थोड़े दिन बाद below average हो जाहेंगे, ये possible नहीं है, तो जब एक बार परीक्षण होगा, पुना हद दुबारा परीक्षण होगा, तो जो reliability निकल कर आती, वो test-retest reliability होती है, then these scores they obtain should also be consistent across time, यानि समय के सापेक्ष हमारा जो score होगा, वो consistent होना चाहिए, तो test-retest reliability इसका नाम दिया जाएगा, test-retest reliability is the extent to which this is actually the case, यह इनोंने example लिया है कि intelligence is generally thought to be consistent across time, तो अगर हम उसका एक बार परीक्षण ले और पुना थोड़े समय बार परीक्षण ले तो वो लग बाग consistent आना च चाहिए, अच्छा, फिर test-retest reliability में क्या करते हैं, assessing test-retest reliability, मतलब इस reliability को नापने के लिए, requires using the measuring group of people at one time, using the technique on the same group of people at a later time, यहाँ सेम धियान देने वाले बात है, यह नहीं कि आज आप किनी individuals पे कर रहे हैं, दूसरी बार जब आप test करें, तो आपका group और sample बदल जाए, तो ह हम बदल रहे हैं, लेकिन group हमारा same है, तो अब हम क्या करेंगे, reliability निकालेंगे, कैसे, then looking at test-retest correlation, एक बार जब reliability निकल करा है, दूसरी बार जब हमने, एक बार जो score आया, दूसरी बार जो score है, उसका correlation निकालेंगे, तो हमको two sets of scores का correlation पता चल जाएगा, तो यह बता रहे हैं कि कौनसे statistics इसमें यूस करते हैं, this is typically done by graphing the data in a scatter plot and computing Pearson's R, है न, Pearson का हमने coefficient निकाला है, तो जो भी data इन्होंने यूस किया, इस example, वो कह रहे हैं कि Pearson's R for these data is plus 0.95, यानि कि बहुत बढ़ियां reliability निकल के आया, in general, a test-retest correlation of plus 0.80 और greater is considered to indicate good reliability, जनरल यहे मानते हैं कि अगर 0.8 से ज़्यादा reliability निकल करा रही है, तो बहुत बढ़ियां है, good reliability के लाता है, यहां तो 0.95 निकल करा रही है, तो बहुत बढ़ियां है, ठीक, तो यह हमारा हो गया, sorry, test-retest reliability, फिर internal consistency, कैसे निकालते हैं internal consistency, a second kind of reliability is internal consistency, which is the consistency of people's responses across the items on a multiple item measure, यानि कि कोई test है, उसमें बहुत सारे item हैं, तो उन item के responses के across हम consistency देखेंगे, है न, क्योंकि test तो एक ही बार किया जा रहा है, तो दो तरीके के score आपको मिलेंगे नहीं, तो क्या करते हैं इसमें, in general, all the items on such measures are supposed to reflect the same underlying construct, मतलब, जो हमारे items होने चाहिए, वो किसी एक ही construct को reflect करते हुए होने चाहिए, है न, so, people's across on those items should be correlated भी दी इचाद, तभी हम ना पाएंगे कि correlation उनमें है या नहीं है, तो जैसे इन्होंने example, self-esteem scale का लिया है, हम उसकी अभी बात नहीं कर रहे हैं, हम सिर्फ reliability पे concentrate करें, तो कह रहे हैं क्या, कि light test, retest reliability, internal consistency can only be assessed by collecting and analyzing data, तो जब internal consistency हम चेक करते हैं, तो हम करते हैं, generally हम क्य split half का मतलब अर्ध भी भक्त कहते हैं, तो हम यह भी कर सकते हैं, तो हम यह भी कर सकते हैं, कि एक से पच्चिस एक बार लें और छबिस से पचास एक बार लें, लेकिन हम इसमें generally जो rule follow करते हैं, वो even odd का करते हैं, मतलब 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19, 23, 25, 17, 17, 18, 18, 18, 18, 18, 18, 18, 18, तो हमारी दो सेट बन गए, अब इन दो सेट में जो स्कोर्स आ रहा है, उसको हम across इस स्कोर्स उसका कोरिलेशन निकाल लेंगे, तो हमको पता चल जाएगा, इंटर्नल कंसिस्टेंसी क्या है, जैसे कि इनोंने इस जो डेटा, जो भी इनके पास था, उससे निकाला है, पीर याफा से भी निकाल सकते हैं, देखे, हमने यहाँ पर जादा statistics इनवार्व नहीं की है, मतलब फॉर्मूले इनवार्व नहीं की है, अपने इस matter content में, अगर आप फॉर्मूला सही याद कर पा रहे हैं, तब तो आप फॉर्मूले का जिक्र कीजिए, नहीं तो गलत फॉर्म मत लिखेगा examination में, अच्छा, एक बात और खास ध्यान देनी कि अक्सर आपसे objective type questions में कई कई पूछा भी जा सकता है, कि अगर आपको क्या कहने है, when the reliability coefficient of the half test is known, कि यदि आपको आधे परीक्षण का विश्वसनियता गुणांख पता हो, तो क्या आप पूरे परीक्षण की व round prophecy formula है, बहुत simple formula है क्या कह रहा है, कि the formula क्या है, reliability of the whole test is equal to, यानि पूरे परीक्षण की, संपूर्ण परीक्षण की विश्वसनियता बराबर किसके है, 2 गुने reliability of half test upon 1 plus reliability of half test, यानि कि अगर half test की reliability 0.5 थी, तो 2 into 0.5 upon 1 plus 0.5, ठीक, आप में बहुत simple सा formula है, इसको याद रख सकते हैं, और सवाल पूछा जाएगा, तो आप सोब कर पाएंगे, तो आपको अत्यांत पसंदा होगी, मुझे भी होगी, अच्छा, फिर आया interrator है, ये थोड़ा कम popular है, लेकिन चलता ये भी, interrator में क्या है, कि हमें क्या काता है, यहाँ पर बदल क्या रहा है, researcher बदल रहा है, ठीक है, इसमें भी इनोंने cronback alpha निकाला है, cronback alpha का formula आप याद कर सकें, तो कर लीजें, ना याद कर सकें, छोड़ दीजें, आप interrator का नहीं भी जिख्र करेंगे, आप सिर्फ test, retest, और split half बता देंगे, तब भी चाजएगा, alternate form reliability, यह थे बहुत साह होता है, लेकि मैं तो can you increase the reliability of your assessment, यह हम लोग उने पहले बात नहीं कर पायते हैं, आच्छा, आप से पूछ सकते हैं, short notes में कि Aresures Netas को आप कैसे improve कर सकते हैं, तो 6 practical tips यहाँ बताएगी है, सबसे पहला क्या है, use enough questions to assess competence, या इसी को आप कहीं और देखेंगे, किसी और matter में आपको मिल जाएगा कि length of the test, यानि कि length of the test reliability से directly correlated है, मतलब अगर आप परीक्षान को लंबा रखेंगे, तो स्वतह ही आपके परीक्षान के विश्वस्निय होने की संभावना बढ़ जाएगी, है ना, तो पहला point हमको क्या रखना है, reliability बढ़ाने के लिए, लंबा रखना है परीक्षान, लंबा इसका मतलब यह नि कि आप बहुत लंबा करतेंगे परीक्षान, तो फिर परीक्षान करता जो है, वो उसका ध्यान हो जाएगा, अटेंशन छोड़ देगा, तो उसका सवाल अच्छा नहीं होगा, तो बहुत लंग भी निरता है, moderate, लंबा हीगा, यानि बहुत शॉर्ड न इसको बढ़ा भी सकते हैं, वैसे हमको अपना लेंथ अप दी टेस्ट इंक्रीज करना है, फिर, have a consistent environment for participants, कहीं कहीं दूसरी भाशा में इसको कहते हैं, कि हमको homogenous रखना है environment, consistent रखना है, या हमको जो participants रखना है, वो homogenous रखना है, तो consistent environment का क्या मतलब, कि हम अगर test, retest, reliability कर रहे हैं, तो पहली बार हमने जैसा environment उनको दिया है, दूसरी बार भी वैसा ही देंगे, मतलब, जैसे पहली बार बहुत शान्त सुरम में, और जब psychological, practical हम लोग लिखते हैं, तो लिखते हैं न, कि बाता बरान शान्त होना चाहिए, विशही को, जबीता नामों से मुक्त होना चाहिए, यह सारी बाते लिखते हैं, तो ऐसा ना हो कि पहली बात तो हमने उनको बहुत अच्छा बाता बना दे दिया, लेकिन दूसरी बार बहुत शोर था, या कोई इस तरीकी की बात थी, तो obviously उनका result खराब हो जाएगा, और हमको consistent result नहीं मिलेगा तो हमको environment participants के लिए consistent रखना है, या कि कुछ लोग तो इस तरह से कर रहा हैं, कुछ लोग आराम से AC में बैठ कर कर रहा हैं, office में तो obviously उनके results में अंतर आएगा, तो यह नहीं होना चाहिए, तो यह नहीं होना चाहिए, तो यह हम दूसरे शप्तों में कहें कि अगर हम environment consistent फिर क्या है, ensure participants are familiar with the assessment user interface, ऐसा नहीं हो कि जो परीक्षाई है, subject है, जिस पर हम परीक्षा करने जा रहे हैं, वो कुछ एकदम अलग सा उसको पहली बाह देखने को मिल रहा है, जो बिल्कुल जैसे मालेजे, कोई computer से भी नहीं है, techno से भी नहीं है, और आप उसका online assessment कर रहे है तो आधा तो उसका anxiety इसलिए हो जाएगा, कि वो समझ नहीं पा रहा है कि उसको क्या करना है, तो obviously उसका score खराब हो जाएगा, मतलब कुछ लोगों को आपने online करा दिया, कुछ लोगों को offline करा दिया, तो एक तो ये environment भी consistent नहीं है, प्लस जो techno से भी नहीं है, उसके लिए user interface तो ये नहीं होना चाहिए, if a participant is new to the user interface or the question types, then they may not show their true competence due to the unfamiliarity, बजाएस के कि वो बेहतर करें, वो बेकार कर देंगे आपका test, अगर वो interface से familiar नहीं है, this can also reduce test anxiety, मतलब अगर हम उनको practice test पहले करा दें, उसको interface से familiar करा दें, तो test anxiety जो है, वो कम हो जाएगी और obviously हमारी reliability बढ़ जाएगी, if using human raters, train them well, अगर हम inter-rater reliability का use कर रहे हैं, हम raters, human raters use कर रहे हैं, तो हमको उनको scoring rules, objectivity, transparency, इन सारे rules, regulations के बारे में पहले बताना होगा, उनको proper training देनी होगी, तभी हमारा proper निकल कर आएगा, नहीं आएगा निकल कर, फिर, measure reliability, there are a number of ways of doing this, but the most common ways to calculate what is called Cronbeck's alpha, है तो Cronbeck's alpha से आप reliability निकाल सकते हैं, यह formula है, इसको आप देख लिजे, याद कर लिजे, which measures internal consistency reliability, यानि कि आंतरिक संगतता विश्वसनियत आगर हम निकाल रहे हैं, तो Cronbeck's alpha formula इस्तमाल होगा, और higher it is the better, जितना जादा देखे, जब internally consistent होंगे, तभी externally हम consistent हो पाएगा, तो internal consistency, जितनी ज़्यादा निकल आई, यह उतना बड़ी है, it's particularly useful if all questions on the assessment measure the same construct, और तब यह ज़्यादा खायदे मन होता है, जब हमारे सभी प्रश्ण एक ही construct को नापने के लिए बनाए गए हों, और last but not the least, कि conduct regular item analysis to weed out ambiguous और poor performing questions, हम जब भी अपना test बनाते हैं, आप जानते हैं standardization करने के लिए, हमको item analysis करनी पड़ती है, item analysis का मतलब कि हम उसमें वो सारे प्रश्ण उसमें से निकाल देंगे, जो एंडी गूस हो, मतलब शक और संदेह पैदा करने हैं, clearly worded नहीं है, उसमें साफ first नहीं लिखा हुआ है, तो कुछ लोग उसका कोई अर्थ से निकालेंग और items discriminating power भी उनमें हो, ये भी ध्यान देना है, और वो poorly worded ना हो, ये भी ध्यान देना है, मतलब क्या कह रहे हैं, कि running regular item analysis is the best way to identify poorly performing questions, पहरी बाद, दूसरा, items should be of moderate difficulty levels, यानि दश्मों 4 से दश्मों 6 के बीच मन का difficulty level होना चाहिए, और items should be discriminatory ones, मतलब item ऐसे हूँ, जो विभे करम की क्षमता रखते हूँ, ठीक है, तो reliability हम लोग पहले भी कर चुके थे, फिर भी मैंने quick revision आपका reliability का करने की कोशिश की, logical और true meaning उसकी जानिये, reliability के types जानिये, formula याद हो पाएं, तो याद कर लीजे, नहीं याद हो पाएं, तो confusion create कर लीजे, उसको गलत मतलिए, ओकी, और ये 6 small steps हैं, small tips हैं, जिनसे आप अपने perfection की विश्वसनियता बढ़ा सकते हैं, ठीक, चल, जल,